दोस्तो जैसे कि आप सब जानते हो OBS Studio का latest version आ गया है OBS Studio 30.2.3 आज के वीडियों हम बात करेंगे कि OBS के इस नए latest version में कौन-कौन से ऐसे कमाल के features एड़ हुए हैं जो हमारे काम में आ सकते हैं तो आईए चलते हैं अपने PC पर और अपने OBS Studio को open कर लेते हैं और देखते हैं क्या-क्या कमाल के features हमें इसके अंदर देखने को मिल रहे हैं दोस्तो OBS Studio का latest version आ गया है OBS Studio 30.2.3 जैसे कि आप देख रहों मैंने latest version यहाँ पर update कर लिया है OBS 30.2.3 तो यहाँ पर आप देख सकते हैं OBS Studio 30.2 release note इसमें आपको यह सारे features update देखने हो मिल जाते हैं new features यहाँ पर दिया गया है कौन-कौन से features यहाँ पर add किये गया है जो twitch users हैं उनके लिए यहाँ पर enhance broadcasting का option इसके अंदर add कर दिया गया है इसके अलावा यहाँ पर multi track का option भी add कर दिया गया है multi track video setting का option भी यहाँ पर enable कर दिया गया है साथ ही साथ एक BOD track करके यहाँ पर एक feature add किया गया है यह basically twitch users के लिए हैं इसके अलावा जो हमारे लिए useful feature है वो है hybrid mp4 output format यह एक नया feature add किया गया है और बहुत ही useful feature है तो सबसे पहले आपको अपना OBS studio update कर लेना है update करने के लिए यहाँ पर जो help का option आता है इस पर आपको क्लिक करना है इसमें आपको एक option दिखाई देगा check for updates आपको check for updates पर क्लिक कर देना है इसके UI को update कर दिया गया है साथी साथ कुछ works को भी fix किया गया है जिससे OBS studio काफी smoothly यहाँ पर काम कर रहा है मतलब आपका जो experience है वो और भी अच्छा होने वाला है OBS studio के latest version के साथ यह से general setting आ रही है इसके बाद appearance तो appearance के अंदर पहले यहाँ पर हमें simple theme देखने को मिलती थी अब यहाँ पर theme को भी change कर दिया गया है तो यहाँ आप देख रहे हैं यह हमारी basic theme जो base theme है वो yummy theme यहाँ पर देखने हो मिलती है उसके बाद यहाँ पर style का option दिया गया है अब आप अपनी theme के style को यहाँ से change कर सकते हो तो यह छोटे छोटे changes किये गए हैं जिससे जो appearance है वो काफी improve यहाँ पर हो चुकी है इसके अलाबा अगर आप Twitch का इस्तेमाल करते हो live streaming करते हो तो उसमें आपको enhance broadcasting का option देखने हो मिल जाएगा यह सिर्फ अभी Twitch users के लिए ही है यहाँ आप देख रहा हैं कि नया feature add हो गया है multi track video यहाँ से आप इसे enable कर सकते हो enable enhance broadcasting यहाँ से enable करके आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो अगर आप एक Twitch user हो तो यह भी काफी कमाल का feature है लेकिन Twitch जादतर इंडिया में लोग इस्तेमाल नहीं करते हैं तो इसको हम कर देते हैं बंद कुछ ऐसे changes है जो Twitch users के लिए बहुत जादे useful है कुछ Mac users के लिए जादे useful है इसके अलावा कुछ ऐसे भी कमाल के features इसमें add किये गए है अब hybrid MP4 format आपका recording में बहुत काम आने वाला है तो पहले जब हम recording करते थे तो यहां पर हम या तो MP4 format select करते थे या MKB format select करते थे MP4 format में क्या होता था अगर आपने MP4 format में recording start कर दी मालो आपकी 10 minute की recording हो गई और किसी कारण से आपका OVS studio बंद हो गया crash हो गया या light चली गई तो आपकी जो 10 minute की recording होती थी वो आपकी delete हो जाती थी आपको नहीं मिलती थी और अगर आप MKB format में recording करते थे तो आपकी recording 10 minute आपने recording की आप उसके बाद आपका OVS studio बंद हो गया crash हो गया light चली गई तो आपको 10 minute की recording मिलतो जाती थी लेकिन उसके लिए आपको जो MKB format में आपकी recording थी उसे आपको MP4 format में दुवारा से remix करना पड़ता था चेंज करना पड़ता था MP4 format में तभी आप उसको इसको इस्तिमाल कर पाते थे लेकिन अब ये जो कमाल का feature आया है hybrid MP4 format तो इससे आपको बहुत फाइदा होने वाला है यहाँ पर setting पर हम click करेंगे output पर जब आप click करोगे recording option यहाँ पर select करोगे तो यहाँ पर आपको एक नया option देखने को मिलेगा वहती कमाल का ये वाला format एड़ कर दिया गया है hybrid MP4 यह हमारे बहुत काम आने वाला है अगर आप hybrid MP4 में recording अब करोगे तो माल लो आपकी 10 मिनट की recording हो गई अब अगर light भी चली जाए आपका PC बंद हो गया उसके बाद आप इस recording को जो आपकी 10 मिनट की recording है यह आपको ऐसी की ऐसी ही मिल जाएगी आपको change करने की जरूत नहीं क्योंकि यह already MP4 format में ही यहाँ पर record होगा इसके अलावा hybrid MP4 में अगर आप recording करोगे तो आपको यहाँ पर एक और भी कमाल का feature इसके अंदर add हो गया है आप जब recording कर रहे हो तो अपने वीडियो में आप chapters को add कर सकते हो markers लगा सकते हो यह भी एक नया कमाल का feature यहाँ पर add हो गया है markers आप इसमें कैसे लगाओगे वो भ आपको एक key create कर देनी है तो मैंने आपर control plus A यहाँ पर अपनी hot key बना ली है इस तरह से आपको hot key create कर लेनी है उसके बाद आपको apply कर देना है OK पर click कर देना है तो हमने आपर इस तरह से एक hot key create कर ली अब जब भी हम hybrid MP4 में अपनी recording कर रहे होंगे अब मालो आपको लग रहा यानि chapter हमारा create हो जाएगा उसके बाद final जब हमारी recording complete हो जाएगी उसके बाद जब हम किसी भी video editing software में इस recording को edit करेंगे तो बहाँ पर आपको ये markers clearly दिखाई देंगे जिससे आपको editing में काफी आसानी हो जाती है तो hybrid MP4 का feature मुझे सबसे जादा बढ़िया लगा ये मेरे लि update add किये गये हैं इसके अलावा छोटे छोटे अपडेट भी यहां पर किये गये हैं जैसे UI को update किया गया है कुछ bugs को fix किया गया है बहुत सारे इस तरह के update यहां पर आपको देखने को मिल जाएंगे लेकिन जो main main update थे जो हमारे काम के हैं हमारे use में आने वाले हैं वो मैंने one day matram